इस वीडियो में हम फाइंट करेंगें जो वेब फ्रोम दे रख ही हो। उसका इन्वर्स केंसे फाइंड करते हैं। तो सबसे पहले हमें देखो एक वेब फॉर्म दे रखी है। इस वेब फॉर्म को क्या करते है। पहले mathematical इसका representation लिखते हैं हमें दिख रहा है यह किस टाइब की है इस टेप वेफों में ठीक है तो इस बार वैरीवल यहां पर यह हम जनरली टी पढ़ते हैं ठीक है क्योंकि inverse में दे रखा तो इसको हम लिखने कोशिच करते हैं mathematical पर लिखने में कोई दिक्कत ना आएगी मैंने में सिखाए हुआ कैसे लिखते हैं ठीक है पहले क्या टी कर्स्टू माइनस टू पर क्या या रहा ऊपर की तरफ जा रहा कितना गया दस ठीक है दस तक गया जीरो से दस यानि कितना गया 10 यू कितने पर माइनस टू पर तो क्या आएगा ओमेगा प्लस टू ठीक है आगे देखो फिर वन पर क्या हुआ अगें उपर की तरफ जा रहा कितने का चिंज आया 10 से 20 हो गया कितना गया आगें 10 चला उपर की तरफ ठीक है जब उपर चला तो प्लस लेते हैं नीचे तरफ आता है तो माइनस लेते हैं तो टैन पिलस का टैन आएगा ठीक है यूओ ओमेगा प्लस वन आगे देखो फिर कहां पर मिल रहा है यहां पर देखो नीचे की तरफ आ रहा है 20 से 10 हो गया है हम Hai 20 से यह 10 हो गया तो नीचे की तरफ आरा यानि कितने का हिसम हो माइनस दसका ठीक है कि तो ना चारा था तो माइनस को साथ लिखते व ओ और ऑ कितने मिला ओमेगा व्र सौमेगा माईनस भं पहर है आगे देखो फिर क्या हो रहा है। दस से क्या 31 जीरो जा रहा है अगेन कितने का चेंज है माइनस दस का तो यह कितना आ जागा माइनस टेन यू ओफ ओमेगा माइनस टू यह होगा इसका mathematical representation अब ध्यान से देखो यहां पर देखो थोड़ा smart work करना कैसे smart work करेंगे इस वाले पार्ट को देखो इस वाले पार्ट को देखो पहले और इस व्लेको देखो यह किस चीज़ बन रहे होगी देखन से अगर इन दोनों पार्ट को पहले एक पास लिख लेता हूं ठीक है यू ओ ओव ओमेगा प्लस दो माइनस 10 यू ओव ओमेगा माइनस दो मैं इसको इसा शचंष टोड़ा सा कस देख़ो धूर व्याव और बोने लिखते हिंपना सो अहसोरासि उसका व्याव माइनस 10 मैंनस टूम्यगा माइनस वन ठीक है अब धेखो यह करेंकिया यह भी यह ऑरे करके देखने कि वार में डॉक करके दिखाता कि किस टाइप का इस और िस यह उचरी माइनस के चलता रहा तारा तो परluence तो यह क्या है यह देखते ही समझ आ रहा होगा यह बाद सीधा सवना अट इसका है अगर मैं इसका जिए का पढ़ती हम पढ़ते हमी अपोर कटल्टी थीद यहांप नानी होता था अ या पिशंज और यह पढ़ेंगे यह घा सब्सक्राइब पीड़िड कितना है ओमेगा अपोन फॉर ठीक है तो इस वाले का तो पता चल गया हमें ऐसे इसका देखो इसका पता कर लेते हैं एक सेकिंड में इस वाले का जब मैं डो करता हूं बिल्कुल वह ही है देखो amplitude सेम है period घड़ी आएगा बस period घड़ी आएगा देखो वहाँ पर वन पर मिल रही तो यहाँ पर कितने मिल रही है माइनस वन पर और यहाँ पर बन पर और इसका amplitude वह दस ही आगे यानि एक ही वाले दस है और यहाँ पर capital T के वाले कितने आजाएगी दो आजाएगी तो इसी इससे मैं लिखता हूं तो यह कितना हो जाएगा 10 rect omega upon 2 तो मेरा जो function बन गया 10 rect omega y4 plus 10 rect omega y2 तो मैं अपने x of omega को मैंना modify कर लिया देखो मेरा क्या बन गया x of omega क्या बन गया मेरा x of omega क्या बन गया मेरा 10 rect omega upon 4 और 10 rect omega upon 2 हमें पता है rect तो सिंक का आपस में relation होता है ठीक है पढ़ चुके हैं यह सब rect का सिंक होता है सिंक का rect बना सकते हैं ठीक है तो अब देखो बस यहां से मैं काम शुरू होता है हमारा inverse का हमें पता है पहले मैं फोर्मूला लिखता हूं ए रेक्ट टी अपोन कैपिटल टी का फोर्य ट्रांस्पोर्म जो होता है कितना होता है टू पाई स्वरी एटी सिंक ओमेगा टी बाय टू ठीक है लेकिन यहां पर देखा हूंगे तुम तो मतलब मुझे क्या लगाना पड़ागा डियो लगाने पड़ेगी ठीक है तो पाई डियो टी कितना हो जागा बाई डू अब इसको इदर ले आते हैं और टी की जाए रख देते हैं किसको ओमेगा जाए रख देते हैं टी एटी सिंक टी कैप्टल टी अपॉंट को ठीक है आगे क्या होगा इसको फोले ट्रांस्वर्म बन जाएगा क्या करते थे टू पाई से मल्टिप्लाई कर देते थे ठीक है और इस फंक्शन को इदर ले आए ए रेक्ट क्या ओमेगा टी को किसे रेप्लेस करते हैं माइनस ओमेगा से यह तहुंगा प्लेस को छोट खो खोटा करेक्ट हूं कि यहां पे ठीक हां माइनस ओमेगा 49 ओमेगा केपिल ठीक है अब देखो यहां से बात यहां समझां है ठीक है हमारे पाफ जो के हिए हैं क्या है राइट है ठीक है 10 रैक्ट ओमेगा वाइफोर मैं कैसे मनाओंगा मुझे एक यह फद दस थी ठीक है इस वाले के लिए ठीक है तो देखो दोन तरफ एक रिया दस लगा दो ती कि रिया चाल लगा तो कितना बन जागा 80 कितना जागा 10 इंटो 4 40 40 40 सिंक ठीक है 40 सिंक और इसके कितना जागा फोटी अपॉन दो तूपाइ मृटिप्लाइबाइ दस ठीक है अभी मृटिप्लाइए कर रहे है और रेट ओमेगा अपॉन चार ठीक है तो मुझे क्या चाहिए यह वेलो चाहिए तो मैं क्या गाँड़ता हूं तो यह कितना हो जागा 40 अपॉन टू पाई सिंक यह कितना जागा अंदर टूटी ठीक है इसका यह फॉर्य ट्रांसपोर्ट निकार लिए इतना है टैन रेक्ट ओमेगा अपॉन चार यह हम उल्टा कह सकते हैं इसका इन्वर्स पॉर्य ट्रांसफोर्म टैन रेक्ट ओमेगा वाई फॉर का कितना आ गया 40 अपॉन टू पाई सिंक टू ठीक है इसी तरह इसे हम क्या करेंगे अब दूसरे वाले का निकालते हैं टैन र फॉर्मले से क्या बनाएंगे यूज करते हैं इस वा इसके लिए लिए यूज करता हूं थोड़ा ऊपर कर दो इसको ठीक है एक जया दस और टी के जया कितना रखना अब कर सेकेंड के समय यह था हमारा पहले वाले क्लिए यह फ्रस्ट पार्ट लिए ठीक है फस्ट पार्ट के लिए ठीक है मैं फस्ट पार्ट कर देता हूं उस वाले को अब लिखते हैं सेकंड पार्ट के लिए तो हमारा उसमें क्या ए बराबर दस था और कैप्टल टी आया था दो अगें फॉर्मूले बगाता हूं एटी कितना जाएगा ट्वन्टी सिंक यह कितना जाएगा ट्व टी ठीक है कैप्टल टी की जाएगा दो लगा है अपॉन तो फॉर्मूले म लगा रहा हूं मैं अगे नहीं पर ठीक है और यह फॉर्ये ट्रांस्फॉर्म इसका टू पाई ए रैट ओमेगा वाई टू टू पाई मल्टिप्लाइ और एक की जाएगा दस रैक्ट ओमेगा अपॉर्ट टी की जाएगा दो ठीक है तो यहां से हमें क्या मिल गया टू पाई आगे नहीं चाहिए तो मैं टू पाई का मैं क्या कर दूँगा डिवाइट कर दूँगा इधर कितना हुजा है ट्वन्टी अपॉन मिलिकों तो हमारे जो दोनों क्या मिल चुक्ते फोरी ट्रंस्फॉर्म मिल चुका है ठीक है या चौन मुझे इनवर्स मिल चुका है क्या कर दोंगा ये वाले पाल चाहिए था मुझे सब्सक्राइब करें तो मैं क्या करूंगा मेरा एक्स ओफ टी कितना गया इस वाले का ठीक है तो मुझे यह निकाल लिया और यह भी निकाल लिया इसी तरह किसे मैं क्या कर दूँगा दोनों फुरी ट्रांस्पर्म को एड कर दूँगा ठीक है तो मैं लिखता हूं अब एक्स ओफ टी का तो एक्स ओफ टी कितना आ गया हमारा एक्स ओफ टी कितना गया पहले एक्स ओफ ओमेगा लिखता हूं ठीक है ताकि कोई कन्फूजन ना रहे है कितन आता हो, 10 rect omega y4, 10 rect omega y4 था एक और दूसरा क्या था, 10 rect omega upon 2, ठीक है, 10 rect omega y2, अब दों तर्प मैंने inverse ले लिया, x omega हो जागा, x थी, 10 rect omega y4 की value कितना ही है, उपर वाला देखो, 10 rect omega y4 कितना, 40 upon 2 pi, 5, 2 T, 40 upon 2 pi, 5, 2 T, पेलास, और दूसरा वाले कितना, यह 10 rect omega y2 की, 20 upon 2 pi, 5 T, ठीक है, थोड़ा से इसको simplify कर सकते है, कर दों दिवाइट, 2 से डिवाइट हो रहे हैं, तो इसको पर डिवाइट और कर दो, यह इसका answer हो जागा, यह कितना जागा, 20 upon pi, 5, 2 T, प्लस, यह कितना जागा, 10 upon pi, 5 T, ठीक है, यह क्या इसका answer है, ठीक है, most simplified answer है, इसका, ठीक है, इससे यादे तो solve में कर सकते हैं, यह इसका final answer है, ठीक है, देखो, एक मुश्वीर कोशन को, हमने कितना आसान मना दिया, ठीक है, बाइ, और लोजिकल ठीक आप लोगों समझाय वागा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, फोड़ा सा बस property और यह सब रहता है, एक बार properties याद है, और इस वीडियो में इतना ही और थैंकर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रोब्लम के साथ